तो भूरीज वेल्कम डू कोकी स्किचन आज मैं आपके लिए लेकर आए हूँ यामी आटेस्टी ब्लाग ग्रेप और बनाना स्मूदी तो चलिए बना लेते हैं समब स्पेशल टेस्टी आइंड यामी ब्लाग ग्रेप बनाना स्मूदी ब्लाग ग्रेप स्मूदी बनाने के लिए मैंने यहां 25 से 30 ब्लाग ग्रेप ले लिए हैं एक बनाना है इसको मैंने इस तरह से कटकर लिया और चिल्ड मिल्क लिया है मैंने एक ग्लास तो चलिए बनाना शुरू करते हैं एले हम ब्लेंडिंग जार में ले ले लेते हैं ग्रेप्स के साथ ही हम डालेंगे बनाना मैं आज वीटनर के लिए stevia यूज़ कर रही हूं आप चाहे तो honnie भी यूज़ कर सकते हैं या फिर normal चीनी भी यूज़ कर सकते हैं मैंने यहाँ एक टी स्पून यूज़ कर रहे हूं अगर आपके ग्रेप्स जाधा खटे हो ताप यहाँ पर क्वांटिटी स्टीविया की या फिर शुगर की बढ़ा सकते हैं इसमें हम पहले थोड़ा सा मिल्क कर देंगे और इसे ब्लेंड कर लेते हैं मैंने आदा ग्लास दूद इसमें एड कर दिया है अब इसे ब्लेंड कर लेते हैं अब हम पाकी का मिल्क एड करके इसे फिर से एक बार ब्लेंड कर लेते हैं रीजे स्मूदी हमारी रेडी हो चुकी है चलिए इसे सर्व कर लेते हैं तो चलिए तरव कर लेते हैं हमारी टेस्टी-टेस्टी श्moodie तो आप भी जरूर बनाइए इस समौदी इस तरह से ब्लाक ग्रेप ऐंड बनाना स्मूदी देखते ही, पीने का दिल करें, ऐसी हमारी टेस्टी स्मूधी रेडी हुई है, आप कब बना रहे हैं इस स्मूधी को, तो कॉमेंट करके बताइए दोस्तों, इस समर आप ज़रूर एंजोई करिए, इस तरह से ब्लाइग ग्रे बाइन बनाना स्मूधी बना कर, आज की के लिए कराऊंगी मैं आपके लिए तब तक के लिए ठीक के हैं बाबाई